जेतने आस्था चेनल पर कथा सुन रहे हो जेतने फेस्बूक और यूटूब पर सुन रहे हो और साउधानी से सुनना अमावस्या के दिन प्रदोश काल में प्रदोश के समय पर प्रदोश काल में शाम के समय पर जाकर किसी भी नदी तलाब पाओडी हुआ कहीं ना कहीं जो आप के पास में हो वहाँ पर एक घी का दिया पती का मूं तक्छिन की ओर करकर अवस्य जला करा जाना सारे पित्र दोश समा क्रोजाएगा। प्रदोशकाल में संकर भगवान का नाम जाब करकर नदी तला बाउडी पर पानी पीने जाते हैं। वहां से जल का अच्मन करकर पित्र अपने लोग को चले जाते हैं प्रदोशकाल के समय पर। इसलिए प्रदोश काल में जलाशय के पास में बाओडी कुवा नदी तलाप के किनारे पर दिया लगाया जाता है दक्षिन की और मुख करकर बत्ती का तो पित्र आशिरवाद देते हुए जाते हैं कि भलो भूलो आगे बड़ो उन्नती करो तरक्की करो ये पित्रों का आशि बच्चडे को दूद पिलाए और बच्चडे के मुख पर जो फेन आए उस फेन को अमावस्या के दिन चम्मज में लेकर जो बच्चा चिर्चिर करता हो या पढ़ाई में मन नहीं लगता हो या दिमाग थोड़ा सा कमजोर हो डाक्टर के इसका विवेक काम नहीं कर रहा ब जिवेक काम करना प्रवल हो जाता है जिसके शरीर पर सफेद दाक पढ़ गए हो चर्म रोग हो गया हो चमडी सफेद पढ़ गई हो गाए जब अपने बच्चडे को दूद पिलाए उस बच्चडे का मुख में जो फेन आए उसको निकाल लीजिए शरीर में जहां जहां प प्रयोग करकर देखी है चमडी अपने असली रंग में आना प्रारम हो जाती है जहां पर पती और पत्नी के संबंद विकार हो जाते हैं विवाद हो जाता है आदालत में बात पहुच जाती है परिवार बालों पर देहच का केस चालू हो जाता है कहीं ना कहीं किसी ना किसी क्यारबाई चालू हो जाती है पत्य बापिस प्रेम को बढ़ाया जाए उस प्रेम को बढ़ामेर के लिए संक 루hagwan का कनेर के कुष्प कि माला का कनेर का व। पीला जो 10 प्रीपर दर्शन कर रहा हूंगे कनेर पुष्प कि ओपर जलाधारी लगी है जिस जलाधारी में से बून-बून पानी गिरता है, ये संकर भगवान की पाँच बेटियों का स्थान है, कौन-कौन सी बेटी, नाम लेओ, जया, विशहरा, शामलीबारी, तवतली, और पाँचे नमबर की देव, ये शिवजी की पाँच लड़की है, जो पानी बून-बू नीचे गिरा रही है, संकर भगवान की बेटियों के स्थान से, संकर भगवान की जो ये जलाधारी है, जलाधारी, असुक सुंदरी वाला स्थान, ये जो जलाधारी है, बेटियों के स्थान से, जलाधारी तक, जो कनेर के माला बना कर, इसपर्ष करकर लगा देता है, प्र आपस में प्रेम बनना प्राडम हो जाता है अदालत का किस धीरे-धीरे समाम establish अदालती कारवई यहां तक पहा गया कनेर का पुष्प भाई-भाई में बाद हो रहा हो जमीन के लिए विवाद हो रहा हो या किसी अन्य विवाद में पड़े हुए हो या तुमारे दुष्मन बढ़ रहे हो तो भी कनेर का कुश्प शिव को समर्पित किया जा जो हरमान जी महाराज को तीन तरह की माला समर्पित होती है एक आकड़े के पत्ते के दोसरी बेल पत्तर के पत्ते के तीसरी पीपल के पत्ते के यह तीन तरह की माला जब हरमान जी महाराज को समर्पित होती है जिस समय पर अगर व्यक्ति के जीवन में बहुत भारी रोग हो ग का इसको घेल ली है और किटनी लीवर साब देकार हो गया तो निवेदन है पीपल के पत्टे की माला बनवाव 108 पत्टे की और हर्मान हर पत्टे पर इस्मन करिए मारत आप अनवान चाली सा पढ़ते जाओ माला में काट लगाते जाईए और वो माला जो व्यक्ति कैंसर से पीडित है आता इस पर चकराईए और शंकर को चड़ाईए अपने दवाई लगना प्रारम होगी कैंसर जैसा रोग भी धीरे-धीरे समा अस्तुभ्यम मंत्र का जाब करकर दाट लगाकर भगवान श्रीहनमान जी महराज के सामने पहुच कर माला को सीधी रखकर जो व्यक्ति एक्जाम में बेट रहा है नोकरी के लिए अन्न पढ़ाई के लिए अगर कॉम्पटिशन एक्जाम में भी बेट रहा है तो माला को हन सेवान पॉर प्रयास जहां तक हो सके प्रश्टार में अंचैजद्ण चड़ाईगे तो जाधा फ्ल्डाई रहे तीसरी है का क्ड़े कर माला होती है यह माला कारिकिश्वी के लिए होती है इसमuelyं उस पक्टे को हते पर सीदा राम लिखा जाता है मात्र एकक्टा एसा होता जिस पत्ते पर सीता नहीं लिखा जाए एक सो आज पत्ते में से एक पत्ता बस उस पत्ते को हतेली में रखकर उल्टा हाथ आपको रखना है और अपनी कामना तरकर उस पत्ते को बांग देना है यह जरूरी नहीं है कि 25 के उबाद बांदो पचाप के बांदो या सो के बांद और उस माला को अपनी कामना करकर श्री हनमान जी महाराज को समर्पित कर दीजिए माराज इसके लिए कोई तिधी कोई दिन कोई बार मिश्चित नहीं है बस यह माला जब हरमान जी को चड़ जाए तब एक घीका और एक तेल का दिया हरमान जी के सम्मुक में लंबी बाती का लगा देना मारा तेगी का इक और आपनी कामना करकर आप आजाएए आपकी वो कामना धाई महिना या तीन महिना इससे जादा नहीं जाएगा वो कामना बाबा पूरी करेगा क्योंकि शिव और हनमान यह सब एक ही सो अगर आपको रातरी में नींद नहीं आ रही है ऐसा जरूर करकर देखना प्रिक्टिकल करने में क्या जाता है रियास करने में क्या कुछ जाता है क्या प्रिक्टिकल करकर देखना कि कहीं सीवर वाला मारा जूट तो नहीं बोल रहा तो प्रिक्टिकल करने में कुछ नहीं जा एक लोटा पानी लो उसमें थोड़ा सा कच्छा दूद डाल लीजिए पेल पत्री का पेड़ या पीपल का पेड़ या बट का पेड़ इन पेड़ के नीचे ले जाकर उस दूद को दो पहर में सुभाद 10 बचे से लेकर 12 बजे के बीच में ले जाकर चड़ा देजिए रात्री को फिन आपको प्यास लगेगी ना भूक लग रोगी नींद और लगी तो सुबे ही खुलेगी कर भी शिवाय नमस्थ नश्ड़नस सब कर जम कर चिरी शिवाय नमस्थुभ्या रिक्तिकल जरूर्ड चाहिं वाल्या महरा की प्रते है झाल झाल